बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है applications of congruence in cryptography. Last lectures में हम Congruence और लीनियर Congruence पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे कि Congruence की Cryptography में applications क्या हैं। स्टार्ट करते हैं। What is cryptography? Cryptography is a method of protecting information and communication through the use of codes so that only those for whom the information is intended can read and process it. Cryptography है कोई भी मैसेज, कोई भी इंफॉर्मेशन, उसको कोड और डी कोड करना, ताकि जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है वो वही रीड कर सके और उसको प्रोसेस कर, कर सके जिनके लिए ये है इंफॉर्मेशन बनाई गई है। ओके हो गया जी। Crypt means hidden और vault and suffix graphy stands for written. ये जो मेथड है Cryptography का, ये आर्मी में या इंटेलिजेंस में मैसेज को कोड और डी कोड करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। तो सबसे पहला जो मेथड है वो Cryptography का है caesar cipher. ये जूलियस साइजर था एक, जिसने जो है वो एक मेथड, बेसिक मेथड जो है Cryptography का Congruence को यूज़ करते हुए वो इंट्रोड्यूस करवाया और उसके नाम से इसका जो है वो नाम आ गया caesar cipher. ये क्या करता था, किस तरह से ये Cryptography करता था, आइए हम देखते हैं। He made messages secret by shifting each letter three letters forward in the alphabet, sending the last three letters of the alphabet to first three. कि वो हर मैसेज के हर अल्फ़ाबेट को तीन लेटर जो है वो आगे शिफ्ट कर देता था। जैसा अगर ए है तो वो ए नहीं लिखता था, वो उसको सी लिखता था। ठीक हो गया जी। जैसा कि अगर हमारे पास जो है वो ई है तो वो उसको ई नहीं लिखता लिखता था, वो उसको आई लिखता था, या एफ जी और एच, सॉरी एच लिखता था। तीन लेटर आगे शिफ्ट, और आखिरी जो तीन लेटर थे उनको फर्स्ट दो लेटर जो हैं वो लिखता था। ठीक हो गया जी। तो ये उसका मेथड था। आप जो है वो हम इसका जनरल फार्मूला जो है वो पढ़ेंगे कि हम थ्री की बजाय कोई और मेथड जो है, कोई और नंबर जो है वो यूज़ कर सकेंगे। आप भी कहेंगे कि हम इसको वैसे Encryption और Decryption कर रहे हैं, लेकिन हम बता सबको रहे हैं कि इसमें हमने थ्री ऐड करना है। नो, ये एक मेथड था जिससे उसने स्टार्ट किया। हम कोई भी एक नंबर जो है जो हमें पता हो और हमने जिसको मैसेज सेंड करना है उसको पता हो, उतना आगे उसको शिफ्ट कर देंगे। ठीक हो गया जी। फॉर एग्जांपल हम टेन रख सकते हैं। अब किसी को क्या पता कि हमने टेन जो है वो अल्फ़ाबेट रखा हुआ है आगे शिफ्ट करने का। हम ट्वेंटी सिक्स रख सकते हैं, हम थर्टी रख सकते हैं मॉड, लेकिन रहना मॉड ट्वेंटी सिक्स में है, क्योंकि अल्फ़ाबेट्स जो हैं वो टोटल कितने हैं, ट्वेंटी सिक्स हैं।
स्टार्ट करते हैं, देखिएगा ज़रा। To express Caesar's encryption process mathematically, first replace each letter by an element of Z26. Z26 ही क्यों? क्योंकि मॉड 26 हम ले रहे हैं, क्योंकि अल्फ़ाबेट्स जो हैं इंग्लिश के वो 26 हैं। That is an integer from 0 to 25 equal to 1 less than its position in the alphabet. कि जो भी हमारे पास एक नंबर होगा उसको हम कौन सी न्यूमेरिक वैल्यू असाइन करेंगे उसकी अल्फ़ाबेट में पोजीशन से एक कम। जैसा कि ए जो है वो फर्स्ट पोजीशन पे है तो इसको जो न्यूमेरिक वैल्यू असाइन होगी that is 0। जैसा कि Z जो है वो 26 अल्फ़ाबेट की पोजीशन पे है, मतलब 26 अल्फ़ाबेट है, लेकिन उसको हम न्यूमेरिक वैल्यू जो है वो 25 असाइन करेंगे। Y को न्यूमेरिक वैल्यू जो है वो 24 जो है वो असाइन की जाएगी। ओके हो गया जी। जो M है उसको जो न्यूमेरिक वैल्यू असाइन की जा रही है that is 12, क्योंकि वो खुद जो अल्फ़ाबेट की पोजीशन में आता है वो थर्टीन पोजीशन पे है। ओके हो गया जी। तो सबसे पहला काम क्या करना है, जो हमारा मैसेज है उसको न्यूमेरिक वैल्यूज असाइन करनी है। Next, for example replace A by 0, K by 10 and Z by 25। Next, Caesar's encryption method can be represented by function f that assigns to the non-negative integer p. P is less than equal to 25. The integer f of p is the set 0, 1, 2, 3 and so on 25 with f of p is equal to p plus 3 mod 26. इसका क्या मतलब है कि हम एक फंक्शन डिफाइन कर सकते हैं कि जब हम उस फंक्शन में कोई एक इनपुट देंगे p, p क्या है, वो नंबर है, वो न्यूमेरिक वैल्यू है जो हमने अल्फ़ाबेट को असाइन की। तो ये कंग्रेंट किसके होगा, p plus three के। कंग्रेंट किसके होगा, p plus three के मॉड 26। ओके हो गया जी। Next, this is called encryption. इसको हम क्या कहते हैं, Encryption. इसको हम कोड कहते हैं, कोड बनाना। एग्जाम्पल देखते हैं हम। What is the secret message produced from the message meet you in the park using the Caesar cipher? आप किसी को एक मैसेज सेंड करना चाहते हैं meet you in the park, और आपको डर है कि कोई और ना पढ़े, तो आप इसका जो है वो एक कोड बना के सेंड कर सकते हैं। वो कोड क्या है वो ज़रा देखते हैं। सबसे पहले हम, सबसे पहला काम जो होगा वो क्या होगा, meet you in the park. ये जो सारे अल्फ़ाबेट आ रहे हैं इनको एक न्यूमेरिक वैल्यू असाइन करें। न्यूमेरिक वैल्यू कैसे असाइन करें वो हम मेथड पढ़ चुके हैं कि जो उसकी अल्फ़ाबेट में पोजीशन होगी उससे एक नंबर कम और मॉड 26 में रहते हुए। एम जो है वो अल्फ़ाबेट में थर्टीन नंबर पे आता है तो एम को हम ट्वेल्व, ट्वेल्व वैल्यू असाइन करेंगे। ई पाँचवें नंबर पे आता है अल्फ़ाबेट में, इसको नंबर फोर वैल्यू जो है वो असाइन की जाएगी। ई अगेन ई आ गया, इसको फोर असाइन कर दिया। सिमिलरली टी जो है वो आया तो उस वो ट्वेंटियथ नंबर पे आता है, उसको हमने नाइनटीन असाइन कर दिया। You twenty fifth number पे आता है तो उसको ट्वेंटी फोर असाइन कर दिया। Similarly O U N I N T H E P A R K, K जो है वो इलेवेंथ पोजीशन पे है तो उसको हमने टेन असाइन कर लिया, सो ऑन।
जितने भी अल्फ़ाबेट्स थे उनको एक न्यूमेरिक वैल्यू असाइन कर दी। अब इस न्यूमेरिक वैल्यू में जो साइफर साइजर मेथड यूज़ करता था कि वो हर एक को कितनी पोजीशन पे लेके जाता था, थ्री लेटर आगे। तो हम ये न्यूमेरिक वैल्यूज़ जो हैं इनमें थ्री को ऐड कर देंगे। जो भी न्यूमेरिक वैल्यूज़ हैं F of P, F of P means ये सारी numeric value is equal to किसके होगा, पी प्लस थ्री के, इनमें हम क्या कर देंगे, थ्री को ऐड कर देंगे। दिस गिव्स, ज़रा देखिएगा, ट्वेल्व में थ्री को ऐड किया फिफ्टीन, फोर में ट्वेल्व थ्री को ऐड किया सेवन, फोर में थ्री को ऐड किया सेवन, नाइनटीन में थ्री को ऐड किया ट्वेंटी सिक्स, ठीक हो गया जी। ट्वेंटी फोर में थ्री को ऐड किया तो ट्वेंटी सेवन होता है, ट्वेंटी सेवन जो है वो मॉड ट्वेंटी सिक्स में वन के इक्वल है। फोर्टीन में थ्री को ऐड किया सेवनटीन एंड सो ऑन, टेन में थ्री को ऐड किया तो वो क्या आ गया थर्टीन। अब ये जो हमारे पास फिफ्टीन, सेवन और सेवन आया है, अब हम यहाँ पे देखेंगे कि फिफ्टीन पोजीशन पे कौन सा अल्फ़ाबेट है, सेवन पोजीशन पे कौन सा अल्फ़ाबेट बनता है, अगेन सेवन पोजीशन पे कौन सा अल्फ़ाबेट है, ट्वेंटी टू पोजीशन पे कौन सा अल्फ़ाबेट है, फर्स्ट पोजीशन पे कौन सा अल्फ़ाबेट है, और बैक हम इसको जो है translating this back to the letters produce the encrypted message. P H H W B R X L Q, ये हमारे पास जो है वो आगे सारी वैल्यूज़ के जो पोजीशन पे थी, फिफ्टीन पोजीशन पे जो है वो पी आता है, सेवन पोजीशन पे एच है, फिर सेवन पोजीशन पे एच है और ट्वेंटी टू पोजीशन पे डब्ल्यू है। अब आपके पास जो इसको आप मैसेज सेंड करना चाहते हैं उसको message meet you in the park नहीं आएगा, उसको मैसेज ये जो हमारे पास कोड बन गया है ये मिलेगा। ठीक हो गया जी। अब जो है वो हम देखते हैं कि जिसको ये मैसेज मिला है वो अब इसको रीड कैसे करेगा, उसको कैसे पता चलेगा कि meet you in the park क्या है, कि मैंने कल जिसको मिलना है उसको पार्क में मिलना है, वो कैसे रीड करेगा, यहाँ से तो पता नहीं चल रहा। तो अब हम ये कोड जो जनरेट हुआ है इसको डी कोड करेंगे, जिसको हम Decryption कहते हैं। स्टार्ट करते हैं हम। To recover the original message from a secret message encrypted by the Caesar cipher, the function f inverse, the inverse of f is used. Note that the function f inverse send an integer p from Z26 to f inverse p is equal to p minus three mod 26. क्योंकि जिसको ये मैसेज मिला उसको पता होना चाहिए कि आपने की कौन सी यूज़ की है इसको को लॉक लगाने के लिए। की का मतलब कि आपने अल्फ़ाबेट्स को कितना आगे शिफ्ट किया हुआ है, वो सिर्फ उसी को पता होना चाहिए जिसको ये मैसेज मिल रहा है। ओके हो गया जी। तो वो क्या करेगा, वो p माइनस थ्री के जो आपके पास जो मैसेज है उसको अल्फ़ाबेट में कन्वर्ट करेगा, कन्वर्ट करने के बाद उसमें से माइनस थ्री कर देगा। ठीक हो गया जी। This is called decryption. देखते हैं हम एक एग्जाम्पल को।
Decrypt the cipher text, ये एक मैसेज है, ये एक कोड है, यहाँ से हमें समझ नहीं आ रही कि ये क्या है। That was encrypted with the shift cipher with shift K is equal to seven. ये इनक्रिप्ट किया गया था, शिफ्ट कौन सा यूज़ किया था? शिफ्ट का मतलब है कि जो नंबर जो हमने आगे इसको शिफ्ट किया, जो नंबर लेटर कितना आगे शिफ्ट किया वो क्या है, सेवन है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो मेरे पास मैसेज है इसको मैं न्यूमेरिक वैल्यूज़ असाइन करूँगा। न्यूमेरिक वैल्यूज़ हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि न्यूमेरिक वैल्यूज़ हर, हर अल्फ़ाबेट की क्या होगी, उसकी पोजीशन से एक नंबर कम। तो एल जो है वो इलेवेंथ नंबर पे है, ई फोर नंबर पे है, डब्ल्यू ट्वेंटी टू पे है एंड सो ऑन। ए जो है वो ट्वेंटी फोर पोजीशन पे है। ठीक हो गया जी। नेक्स्ट, इसको ये वैल्यूज़ असाइन करने के बाद नेक्स्ट हमारा जो काम है वो क्या होगा, वो shift each of these numbers by minus K is equal to minus seven. क्योंकि के की वैल्यू यहाँ पे सेवन थी तो हम उसको डिक्रिप्ट कर रहे हैं, शिफ्ट हुआ हुआ है आगे, हम इसको बैक वापस माइनस करेंगे, मतलब इलेवन में सेवन ऐड हो चुका है तो सेवन को उसमें से माइनस करेंगे, फोर में से सेवन को माइनस करेंगे, ट्वेंटी टू को सेवन में से ट्वेंटी टू में से सेवन को माइनस करेंगे। जब हमने माइनस किया तो ये सारे नंबर बन गए four twenty three, four minus seven minus three बनता है। माइनस थ्री हम देखेंगे कि मॉड ट्वेंटी सिक्स में किसके इक्वल है, तो वो ट्वेंटी थ्री बनता है। ठीक हो गया जी। सिमिलरली ट्वेंटी टू में से सेवन को माइनस करेंगे सेवन फिफ्टीन, इलेवन में से सेवन को माइनस करेंगे four and so on, twenty four में से सेवन को माइनस करेंगे तो ये सेवनटीन बन जाएगा। और फिर हम ये जो हमारे पास मैसेज डी कोड ये नंबर जो आए हैं इनको बैक ट्रांसलेट करेंगे अल्फ़ाबेट में, तो अल्फ़ाबेट में ये आ जाएगा एक्सपीरियंस, क्योंकि फोर जो है वो फोर्थ पोजीशन पे ई है, ट्वेंटी थर्ड पोजीशन पे एक्स है और फिफ्टीन पोजीशन पे पी है, फोर पोजीशन पे ई है एंड सो ऑन, सेवनटीन पोजीशन पे आर है। तो ये experience is a great teacher. ठीक हो गया जी। तो इस तरह से आप जो है वो मैसेज को इनक्रिप्ट कर सक डिक्रिप्ट जो है मैसेज को कर सकते हैं जो कि इनक्रिप्टेड हुआ होता है। जर्नल फार्मूला जो है यहाँ पे जैसे आपने देखा कि शिफ्ट सेवन यूज़ किया, जर्नल फार्मूला जो मैंने स्टार्टिंग पे भी आपको बताया कि वो क्या होगा। There are various ways to generalize the Caesar cipher. For example, instead of shifting the numeric equivalent of each letter by three, we can shift the numeric equivalent of each letter by K. K is any letter, कोई भी लेटर हो सकता है। हम ज़रूरी नहीं कि शिफ्ट थ्री ही यूज़ करें। शिफ्ट थ्री तो मीन्स एक आ, आपको समझाने के लिए, एक बताने के लिए बताया गया है कि थ्री आगे फॉरवर्ड शिफ्ट कर दें। आप कोई भी के नंबर जो है वो आगे शिफ्ट कर सकते हैं। F of P is equal to P plus K mod twenty six. Such a cipher is called a shift cipher. Okay हो गया जी। तो note that decryption can be carried out using F inverse P is equal to P minus K mod twenty six.
तो ये था जी आज का हमारा टॉपिक जिसमें हमने applications देखी कि Congruence की Cryptography में क्या है और एक बेसिक रूल caesar cipher का वो हमने देखा। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो जो है वो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिएगा और चैनल को Subscribe कीजिएगा। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।